हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अंजलि और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे किचन yummy zone में। आज मैं आप लोगों के लिए एक न्यू रेसिपी लेके आई हूं। इसके लिए मैंने पत्ता गोभी के पत्ते को निकाल ली हूँ। अब इसके जो बीच वाले होते हैं ना, मोटे वाले हिस्से, उसे ऐसे छिलनी या चक्कू से निकाल ले, क्योंकि मुझे इसे फोल्ड करके बनाना है तो ये फोल्ड होने में टूट जाएंगे, इसलिए मैं इसे छील के पतला कर दे रही हूँ। इसी प्रकार से सारे पत्ते के बीच वाले पार्ट को जो मोटा होता है उसे छिलनी या चक्कू से काट के निकाल दे। उसके बाद मैं ले रही हूँ एक बर्तन में पानी। पानी को मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया था। उसमें सारे पत्तों को ऐसे डाल के दो से तीन मिनट तक अच्छे से बॉईल कर ले, जब तक पत्ते थोड़े सॉफ्ट ना हो जाए। सॉफ्ट हो जाने से इसे फोल्ड करने में काफ़ी इजी हो जाता है और ये आसानी से फोल्ड हो जाता है। इसी तरह से दो से तीन मिनट तक अच्छे से बॉईल कर ले। आप देख सकते हो मैंने इसे बॉईल कर लिया, पत्ते थोड़े सॉफ्ट दिख रहे हैं। इसे ज़्यादा बॉईल नहीं करना होता है। अब मैं सारे पत्तों को एक बर्तन में निकाल दूंगी और इसे ठंडा होने के लिए रख दूंगी। आप देख सकते हो मैं सारे पत्ते को निकाल ले रही हूँ एक बर्तन में। इसी प्रकार से निकाल ले और एक बर्तन में रख दे ठंडा होने के लिए। आप देख सकते हो ये पत्ते थोड़े नरम हो गए हैं, बिल्कुल इसी तरह से चाहिए मुझे। अब मैं इसकी स्टफिंग की तैयारी कर लेती हूँ। इसके लिए मैंने चार बॉयल आलू लिया है। इसी में मैं इसे छोटे-छोटे पीसेस में मैश कर लूँगी। आप घिस के भी यूज कर सकते हो इसका। मैंने एक गाजर को घिस लिया है, इसमें डालूँगी। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक शिमला मिर्च, इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर ली हूँ। मैंने कैबेज लिया है, पत्ता गोभी, उसे छोटे-छोटे टुकड़े में काट ली हूँ, इसे लंबे शेप में। मैंने लिया है थोड़ा सा धनिया पत्ता, इसे भी इसी में ऐड करूँगी। मैंने लिया है थोड़ा हरी मिर्च। सारे को अच्छे से डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर ले। आप देख सकते हो मैं इसे अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। अब मैं यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डाल रही हूँ, धनिया पाउडर हाफ टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून, गरम मसाला पाउडर हाफ टी स्पून डालूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हमारा स्टफिंग बनके तैयार हो गया। अब मैं बेसन का घोल बना लेती हूँ पकौड़े के लिए। इसमें मैं ली हूँ एक कटोरी बेसन। इसमें मैं डालूँगी थोड़ा हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, इससे काफ़ी अच्छा कलर आता है। और इसमें टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ। अगर कॉर्नफ्लोर नहीं है तो चावल का जो होता है आटा, उसे भी ले सकते हो, उससे भी काफ़ी अच्छा क्रंची बनता है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मैं डाल रही हूँ नमक। ध्यान रहे नमक थोड़ा कम ही यूज करें क्योंकि स्टफिंग में भी मैंने नमक डाला है, तो स्वाद के अनुसार नमक। और इसे हल्का हल्का पानी डाल के बैटर बना ले इसका। इसे ज़्यादा पतला नहीं रखना होता है। आप देख सकते हो बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब मैं इसे थोड़ी देर रेस्ट के लिए रख दूँगी, पाँच से दस मिनट ढक के। अब मैं स्टफिंग कर लेती हूँ। इसके लिए मैंने लिया है आलू जो मैंने स्टफिंग के लिए बनाया था उसे। अब मैं यहाँ पे लूँगी चीज़। आप यहाँ पे मोज़रेला चीज़ का भी यूज कर सकते हो। मैंने स्लाइस वाला चीज़ को कट करके यूज किया है। इसे रख दूँगी और इसे अच्छे से दोनों साइड से अच्छे से बंद करते हुए फोल्ड कर लें कर लूँगी। बिल्कुल इसी तरह से आप अच्छे से फोल्ड कर ले। थोड़े बड़े पत्ते लेने से ये काफ़ी अच्छा फोल्ड होता है, स्टफिंग बाहर भी नहीं आती है इससे। ये रेडी हो गया है। मैं एक और स्टफिंग करके दिखाती हूँ। मैंने उसी प्रकार से चीज़ और आलू को स्टफिंग रख ली थी। अब इसे मैं ऐसे फोल्ड कर लूँगी। ऐसे फोल्ड कर ले। उसके बाद मैं लूँगी बेसन में इसे डाल के ऑयल में तल लूँगी। मीडियम फ्लेम पे इसे तले, हाई फ्लेम पे ना तले। दोनों साइड से पलट के गोल्डन होने तक पका ले। अब मैं इसे सर्व कर कर लूँगी। अब देख सकते हो कितना yummy दिख रहा है। मैंने इसके इसको सर्व किया है टोमेटो केचप के साथ। आप हरी चटनी के साथ भी इसे खा सकते हो, ये काफ़ी अच्छा लगता है। ये देखो हमारा चीज़ी पत्ता गोभी का पकौड़ा बनके तैयार हो गया। मैं एक इसे तोड़ के दिखाती हूँ, काट के। देखो कितना अच्छा yummy दिख रहा है चीज़ी। ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। आप इस रेसिपी को ज़रा ज़रूर ट्राई करना। अगर अच्छी लगेगी तो हमें कमेंट बॉक्स में बताना कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हमारी रेसिपी तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, फिर मिलूँगी न्यू रेसिपी के।